Urjaglobal बहुत ही छोटा सा स्टॉक है, आर एस आई थर्टी पर है। हमने जब भी देखा थर्टी पर आर एस आई आता है तब बाउंस बैक दे देता है। खैर उसको छोड़ते हुए अगर हम देखें तो छोटा सा स्टॉक है, सोलार एनर्जी पर काम करता है, सोलार आइटम मैन्युफैक्चर करता है और सोलार बैटरीज पर बात करता है। इन्वर्टर बैटरीज और सोलार बैटरीज दोनों बाजू बाजू में लगी पड़ी है। आप ही देख लो कौन सी बैटरी आप बाय करना चाहोगे। हमने अभी देखा कि पंद्रह अगस्त को हमारे पी एम जी ने, नरेंद्र मोदी जी ने हमने कितनी सारी अनाउंसमेंट्स करती हुई देखी और उसके अंदर जो मेजर अनाउंसमेंट हमें जो मोर देन मेजर अनाउंसमेंट रहती है ऐसी कई सारी, उसके अंदर एक अनाउंसमेंट थी जो हमें भारत को एक रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स बनाना है और उसके लिए हमें ऐसे ही जो है सोलार एनर्जी हो गया, हाइड्रो एनर्जी हो गया, जो हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट नहीं करते हैं, वो सारी चीज़ों को हमें यूज़ करके बताना है। तो ये कंपनी के लिए बहुत ही अच्छी बात होने वाली है क्योंकि देखिए ई रिक्शा बैटरीज मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल वाली रिक्शा जो चलेगी हमारे इंडिया में, हमें पता है कि इंडिया में कितनी सारी रिक्शा चलती है, हालांकि कैब में इसे बंद कर दिया है, but still rickshaw are are still the expense the affordable source for any person. तो एक जनरल पर्सन के लिए अफोर्डेबल सोर्स रिक्शा होती है। तो automotive batteries, e rickshaw batteries, inverter batteries, solar batteries और ये सारी batteries, solar water pump, solar inverter और सारी चीज़ें आपको सोलार की तरफ होते हुए दिखेगी। कई सारी चीज़ें इन्होंने सोलार की तरफ की है और ऑलमोस्ट हमें दिख रहा है कि लिथियम आयन बैटरीज जिसकी इंडिया में कितनी कमी है और इंडिया में क्या पूरे वर्ल्ड में कमी है, उसको ये कंपनी यहाँ पर अपने वेबसाइट पर सेल करती है फॉर द जनरल पीपल. तो आप सोच समझ सकते हो कि कितनी ज़्यादा कंपनी अपने वर्क के लिए पैशनेट है और यहाँ पर सारी चीज़ें कंपनी अपने तरफ से मेंशन करके हुआ है। कंपनी की तरफ से सभी चीज़ें मेंशन है कि उनका बिजनेस कैसा है। ये देखिए ई जी एस और ये सारी ई लाइफ और ये सारी स्कूटी जो कंपनी की तरफ से लॉन्च हुई है वो कंपनी के लिए बहुत ही अच्छा सोर्स है। कंपनी ने हमें यहाँ पर बताया कि इलेक्ट्रिसिटी हमें किधर से सन के थ्रू से चाहिए, जिसका मतलब ये होता है कि कंपनी को जो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है, सोलर इलेक्ट्रिक सोर्स है, वो कंपनी ने बहुत ही अच्छे से अपने बिजनेस मॉडल में लाया है। तो इससे शेयर को क्या इफेक्ट पड़ेगा, मैं आपको बता दूं कि कभी भी हमें फंडामेंटल एनालिसिस करना चाहिए और स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए, बिकॉज शॉर्ट टर्म को टेक्निकल्स पढ़ के कोई भी एक जनरल बंदा भी यहाँ पर एनालिसिस कर देगा, बट जो मेजर चीज़ कोई नहीं कर पाता है ना, वो ये होती है कि मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में हमें देखना पड़ता है कि यहाँ पर फंडामेंटल्स कैसे हैं। बिकॉज अगर फंडामेंटल्स ख़राब है, कुछ कंपनी में दम नहीं है और कंपनी ऊपर भागे जा रही है ना, तो टेक्निकल्स तो काम करेंगे। टेक्निकल्स हमारा प्राइस एक्शन हो गया, हमारा कई सारी चीज़ें हो गई, यहाँ पर इंडिकेटर्स आर एस आई हो गया, वो सारी चीज़ें काम करेगी। बट अगर कंपनी का यहाँ पर ई पी एस कम है, ई पी एस किससे आता है, नेट प्रॉफिट से आता है ना, तो नेट प्रॉफिट कम है और नेट प्रॉफिट कैसे आएगा क्योंकि कंपनी में बिजनेस नहीं है, तो कई सारे लोग उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं। बट कंपनी का बिजनेस इतना अच्छा है ना कि अगर हम देखें तो सबसे पहले तो हम सेल्स देखते हैं, तो सेल्स ग्रोथ हमें जून क्वार्टर में बहुत कम होते हुए देखने मिली, जिसकी वजह से स्टॉक में गिरावट होना चालू हो गई। देखिए बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स रहते हैं ना, उन्हें पहले से पता चल जाता है कि स्टॉक है ना अभी थोड़ा ख़राब परफॉर्म किया है। ऐसा नहीं कि, कि कोई कंपनी इनको इनसाइडर इन्फॉर्मेशन देती है, we will not tell like that. हम एक ऐसा एजम्पशन लेते हैं कि बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स की नज़र रहती है, क्योंकि उनको उनके करोड़ों रुपए फंसे रहते हैं, तो वो कंपनी के ऊपर अच्छी खासी नज़र बना के रखते हैं। उन्हें पता रहता है कि कंपनी की सेल्स हुई या ना हुई, क्योंकि वो सारी चीज़ों का मतलब हिसाब रखते ही है। तो कंपनी की सेल्स नहीं हुई तो वो अपना पैसा निकाल लेते हैं, जो एक ethical way of analysing any stock और एनालाइजिंग एनी कंपनी के अंडर आता है। तो अभी हम जनरल लोग तो यहाँ पर कंपनी को पूछ नहीं सकते कि कंपनी का बिजनेस क्या है और कंपनी ने कितना सेल्स की है, और हम जनरल लोग तो कंपनी को बार बार फॉलो नहीं कर सकते। तो हमारा पैसा तो इधर सेफ है कि नहीं, हमें वो देखना है। पहले तो हमने देखा कि इसका पी रेशियो बहुत ज़्यादा हाई चले गया है, but according to the technicals अभी इतना ज़्यादा नहीं गिरा है। Because अगर हम देखें ना तो एक महीने से जो स्टॉक में बेरिश रन आ रहा है, खाली ये वाले स्टॉक में नहीं, कई सारे स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक्स में, तो हमें देखने मिला कि इतना ज़्यादा बेरिश मोमेंट नहीं आया है, although the P is very high. तो अपने पी के हिसाब से है ना और अपने प्राइस एक्शन के हिसाब से हमें दिखा रहा है कि इसके अंदर और गिरावट आ सकती है। हालांकि इसका आरएसआई जो है वो बता रहा है कि बस अभी ये इसका बहुत हो गया, अभी इसका जो है वो जाएगा आराम से ऊपर, because RSI के अकॉर्डिंग हमें दिख रहा है कि ओके स्टॉक कह रहा है कि आ, हमने अभी बहुत ज़्यादा गिरावट दे दी है, और यहाँ पर जो सेकंड सपोर्ट निकल के आ रहा है ना वो स्टॉक का निकल के आ रहा है इस टाइम पर जब उसने पिछली बार सपोर्ट दिया था। उसको थोड़ा सा हम सेट करके देख लेते हैं। पाँच रुपये पैंतीस पैसे का सपोर्ट निकल के आ रहा है और अभी स्टॉक चल रहा है छः रुपये पचपन पैसे पर, क्योंकि according to the price action हमें बता रहे हैं कि एक साल की मूवमेंट हमें कंसोलिडेटरी देखने मिल रही है। तो uh, अभी देखिए थर्टी फाइव का अराउंड आर एस आई है, तो ये इतना भी ज़्यादा ओवर सोल्ड नहीं है, अभी और सेलिंग हो सकती है according to the PE and R S I भी और नीचे ट्वेंटी तक जा सकता है। अब हालांकि इतनी नीचे इतने टाइम से गया नहीं है, कुछ पाँच छः साल के अंदर अंदर कभी गया था एक बार, फिर बाउंस बैक दे दिया था, बट नीचे जाता जाता है और जा सकता है। तो अभी और जाएगा तो यहाँ पर जो दूसरा लेवल निकल के आ रहा है वो पाँच रुपये पैंतीस पैसे का निकल के आ रहा है। तो आपको वो लेवल के ऊपर अगर आप बाइंग ऑर्डर लगा देते हो according to the price action तो आपको शायद ही मिलेगा। तो अगर आपको एंट्री लेनी है और आपने सोचा कि हमें पाँच रुपये पैंतीस पैसे पर हमें ऑर्डर लगा देंगे और मिल जाएगा, तो ऐसा मत करना। पाँच रुपये चालीस पैसे पर तो अकॉर्डिंगली तो आप यहाँ पर जो भी है अपने बाइंग ऑर्डर्स लगा देना, because अगर ऐसा हुआ प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग क्या होता है ना, कई सारे बड़े बड़े इन्वेस्टर्स प्राइस एक्शन को ही देखते हैं, वो कोई भी इंडिकेटर को नहीं देखते, कुछ भी नहीं देखते हैं ना, आर एस आई देखते ना, बस प्राइस एक्शन। हाँ आर एस आई कोई देख लेगा एंड वो तो एक जनरल चीज़ होती है, पी देख सकते हैं, but price action is a must. अभी मैं इतनी प्राइस एक्शन की तारीफ क्यों कर रहा हूँ, because यहाँ पर हमें बनता हुआ दिख रहा है। आपने मुझे ऐसी कोई वीडियो में देखा नहीं होगा इतना बात करते हुए, बट इस वीडियो में जो सिनेरियो बन रहा है मैं उसके हिसाब से बात कर रहा हूँ, because यही चीज़ इसने मल्टीपल टाइम्स फेस की है, एक बार इधर की है, एक बार इधर की है एंड then again इधर की है, अब ये फिर से इधर करने की जा रही है। तो हमें देखा देखना है। देखिए मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ पता है, क्योंकि आप एक बार इसके चार्ट पर नज़र डालोगे ना तो हमें दिखेगा कि ओके इस लेवल से इसने बाउंस बैक दिया है, बट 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 उस लेवल पे वो कितनी बार गिरने की कोशिश किया उसने, तो उधर से उसने बार बार बाउंस बैक दे दिया। मतलब उस लेवल पे आने का नहीं है स्टॉक को। कई सारे लोग उसके पहले ही ऑर्डर लगा के बैठे हैं, तो ऐसे भी कई सारे लोग होंगे जिसने चार रुप-, पाँच रुपये पैंतीस पैसा ना, तो उन्होंने फोर्टी फाइव पैसे पर लगाया होगा या पचास पैसे पर लगाया होगा, we don't know. इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि अगर आपको बाय करना है तो पाँच रुपये चालीस पैसे is a good trading zone for you. But जो लोग इसके अंदर पहले से इन्वेस्टेड है तो इन्वेस्टेड रहो, उनको तो बताने की कुछ ज़रूरत नहीं है, बट एक शॉर्ट वीडियो की ज़रूरत होती है हर एक इन्वेस्टर को ये बताने के लिए कि हर दूसरा भी कोई बंदा इसके अंदर इन्वेस्टेड है, और उसी लिए वीडियो बना है। और उसी लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्टॉक बहुत ही अच्छा है according to the financials and the technicals, but अपने सेक्टर में एकदम नीचे, अ, शो होता है ऑब्वियसली, क्योंकि पे-, यहाँ पर पेनी स्टॉक भी है और दूसरा स्मॉल कैप स्टॉक भी है। बाकी इसके कंपेटिटर्स बहुत ज़्यादा ऊपर है, बहुत ज़्यादा ऊपर है, बट कंपेटिटर्स एक है कि ओके कंपेटिटर्स है, बट ये जो चीज़ है ना, ये बैटरीज भी बनाता है, ये सोलार पावर भी बनाता है, ये इलेक्ट्रिक व्हीकल भी है इसके पास, और ऐसी कई सारी चीज़ें बनाता है। तो अगर फॉर एग्जाम्पल किसी क-, कोई है जो सोलार पैनल्स बनाता है तो वो भी इसका पीयर हो जाएगा, जो है जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाता है वो भी इसका पीयर हो जाएगा, जो है जो इलेक्ट्रिक व्हीकल इलेक्ट्रिक, अ, इन्वर्टर्स बनाता है वो भी इसका पीयर हो जाएगा। तो इतने सारे पीयर्स हो जाएंगे ना, एक स्पेसिफिक नीश पर नहीं है, हाँ स्पेसिफिक नीश पर है, बट उसको कई सारी चीज़ में डिवाइड करके रखा है। Because आप देखोगे तो maintenance of off grid and grid connected solar power plants and decentralise solar applications, consultancy और कंसल्टेंसी के बिजनेस में भी है। अगर कोई एक फर्म है जो कंसल्टेंसी के बिजनेस में है वो भी इससे इसका कंपटीटर होगी, इसके, अ, पीयर्स में आएगी। देखेंगे consultancy, integration, business of design और जो दूसरी चीज़ है वो डिसेंट्रलाइज्ड सोलार एप्लीकेशंस है, और इनका जो, अ, M M N R E है ना, वो इनका, अ, जो है वो पार्टनर, अप्रूव्ड चैनल पार्टनर है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से है। देखिए रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी इतने अच्छे नहीं है, बट स्टिल जो स्टॉक के रिटर्न्स देने वाले की क्षमता है वो कई ज़्यादा है। अभी कई सारे लोगों का ये डाउट होगा, वो मैं क्लियर कर देता हूँ कि प्र-, यहाँ पर जो स-, सेल्स है ये इस साल इस बार की सेल्स बहुत ही कम आई है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि, अ, जो सेल्स आपको वहाँ पर दिख रही है ना, उसको छोड़ते हुए आप प्रॉफिट एंड लॉस की सेल्स देखोगे ना, तो प्रॉफिट एंड लॉस की सेल्स में आपको बढ़त तो दिखेगी, बट इतनी बढ़त नहीं दिखेगी। Because आप देखोगे ट्वेंटी ट्वेंटी के मार्च क्वार्टर में अच्छी बढ़त हुई थी, तो, उम, कई सारे लोग ये कहेंगे कि ट्वेंटी ट्वेंटी के मार्च क्वार्टर में अच्छी बढ़त हुई थी, बट आप देखो तो मार्च क्वार्टर में है ना एक को-, कोरोना नाम की बीमारी आई थी और मार्च क्वार्टर में आई थी, तो इसका मतलब इसका प्रभाव उसके बाद के क्वार्टर में पड़ा। तो देखिए उसके बाद के क्वार्टर से उसने कितना अच्छा हमें, रिटर्न्स बना के दिया है। ज़्यादा रिटर्न्स नहीं बनाया, बट स्टिल जितना भी बनाया है वो अतुलनीय है। Because आप देखो मार्च के बाद देखिए उसकी सेल्स मार्च में थी सत्ताईस, फिर उसके बाद एकदम कम चले गई उन्नीस की, फिर उसने उन्नीस के बाद अच्छी खासी मूवमेंट दी है। आप देखो कि थर्टी टू किया, फिर थर्टी थ्री किया, फिर आगे जाएंगे हम फोर्टी टू कर दिया। मतलब लोग घर पे बैठे हुए थे, बट इसकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी और सेल्स स्ट्रैटेजी के कारण लोग, लोगों ने इसका प्रोडक्ट खरीदना चाहा और खरीद के रहे और इसके अंदर सेल्स हुई। मतलब कंपनी में दम है। और हालांकि जून क्वार्टर में हमें बहुत कम सेल्स देखने मिली और सेल्स के ही अकॉर्डिंग हमें जून क्वार्टर में एक्सपेंसेस भी देखने मिले, लेकिन एक्सपेंसेस पे उन्होंने थोड़ा सा काबू कर दिया, जिसके कारण हमें नेट प्रॉफिट उसके जितना ही देखने मिला। बट हमें अभी देखना है कि सेल्स कितनी होती है, because expenses तो कोई भी कंपनी अच्छी तरह से मैनेज कर ही लेगी, बट हमें देखना यह है कि सेल्स कितनी हो रही है। और दूसरी बात बताओ कि प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बढ़ा दी है, जो शेयर के लिए बहुत अच्छी बात है। Promoters are continuously increasing the their holding since 2019, जो शेयर के लिए बहुत अच्छी बात है और शेयर को अपने मतलब अंदर होल्ड करने की प्रोबेबिलिटी रखती है और हमें इसके अंदर होल्ड करना चाहिए। अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप जाके बाय करो, क्योंकि आप देखोगे तो एक और एक खतरा आ रहा है, वो है पब्लिक। पब्लिक से क्या खतरा है ना, पब्लिक से एक खतरा है कि 68% के आसपास की होल्डिंग पब्लिक के पास है, तो उसके अंदर कोई एक बड़ा ऑपरेटर आके बैठ जाएगा ना, एक दो परसेंट की होल्डिंग लेके बैठ जाएगा ना, तो स्टॉक में बहुत ज़्यादा मूवमेंट आ जाएगी, लेकिन किसी को पता भी नहीं चलेगा। हाँ पता चलेगा एक दो परसेंट की मूव लेके बैठ गया, बट स्टिल ये ऐसा है ना कि ऑपरेटर्स के लिए इसको हैंडल करना बहुत ईजी हो जाता है, क्योंकि इतनी सारी होल्डिंग्स पब्लिक के पास है। और अगर छः महीने से देखें ना तो छः महीने में भी स्टॉक ने कुछ किया नहीं है, बस एक कंसोलिडेटरी मूव दिया है। Because एक साल के चार्ट पैटर्न में ही हमें देखने मिल गया था कि ओके इतने टाइम से कंसोलिडेटरी मूव ही दे रहा है, जिसका कारण कुछ नहीं है, मतलब एक जनरल कारण होता है ना, वो कारण कुछ भी नहीं है। तो ऐसा कुछ एक बड़ा ठोस कारण नहीं निकल के आया है कि इसकी वजह से कंसोलिडेशन दे रहा है। But according to the price action we are seeing a great movement. और अगर आप इसको छः से सात साल के लिए होल्ड कर रहे हो ना, तो फिर आप भूल जाओ शेयर को, भूल जाओ, कोई यूट्यूब यूट्यूब बंद कर दो, बस आप जनरली ये किसी का भी एक अपडेट देख लेना, मतलब जनरली आपके ब्रोकर पे ये इसका जो अभी अपडेट आएगा वो देख लेना, या फिर आप यूट्यूब पे इसका अपडेट देखने के लिए आ जाना। कि जब भी ऐसी कोई चीज़ें आएगी जो टेक्निकल्स बयान कर रहा है उसको टेक्निकल्स देखने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं है, because technicals का लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को कुछ फ़ायदा ही नहीं है ना, ये शॉर्ट टर्म वालों के लिए। और शॉर्ट टर्म हमारे चैनल पर ज़रा भी फीचर नहीं होता है, बट स्टिल अगर किसी को रहना है शॉर्ट टर्म तो वो भी हम एक चीज़ बता देते हैं कि ऐसा ऐसा है। और फिनग्रो की ऑडियंस यही करती है, एनालाइज खुद से करती है, फिनग्रो यहाँ पर बताता नहीं है। तो यही था आज की वीडियो में। If you have any doubts regarding the stock you can always comment down in the comment section. I am always just a comment away from you. जय हिंद, जय भारत।